दोस्तों, अब divyam और राधिका चाहकर भी राधिका को बेगुनाह साबित नहीं कर सकते, क्योंकि काया ने जो भी सबूत राधिका और divyam को मिले थे वो सबूत मिटा डाले हैं और जो सबसे बड़ा गवाह अमर था, काया ने उस अमर को ही खात्मा कर दिया है। दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं दोस्तों, राधिका सबूत इकट्ठा करने के लिए दर दर भटक रही है और बहुत अधिक रिस्क लेकर बहुत अधिक मेहनत कर रही है। लेकिन दोस्तों, अब तो कहानी ही पूरी पलट गई है। दोस्तों दोस्तों आखिर क्या नया ट्विस्ट आ गया है उसे जानने से पहले आप हमारी राधिका के लिए इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और राधिका के लिए comment में I love राधिका ज़रूर लिखें। दोस्तों, upcoming episode में आप देखने वाले हैं राधिका लॉटरी के टिकट के बहाने अमर को अपने पास तो बुला लेती है। जैसा कि हमने पिछले episode में देखा था कि अंत में राधिका को उसके जग्गू पिताजी ने कहा था, बेटा जो फ्री में पैसे लेता है वह जाकर लॉटरी में ही वो बे पैसे बर्बाद करता है। इस बात से राधिका को भी एक आइडिया लग जाता है कि हो ना हो अमर भी उन पैसों से लॉटरी ही खेलेगा। इसलिए राधिका ने एक आइडिया बनाया और अमर को लॉटरी जिताने के बहाने अपने पास बुला लिया। और जब अमर राधिका के पास आता है तो राधिका अपने असली रूप में आ जाती है और अमर शॉक्ड हो जाता है। अब अमर राधिका के लिए एक चाकू निकालता है और राधिका को डराने के लिए वह चाकू घुमाने लगता है। अब वहीं दूसरी ओर divyam को भी कुछ संकेत मिलते हैं कि मेरी राधिका बहुत मुश्किल में है। अब divyam राधिका को कैसे बचाएगा? अब यदि अमर पकड़ा जाएगा तो काया का क्या होगा और divyam क्या सही समय पर पहुंच पाएगा? और दोस्तों, divyam अगर अमर को पकड़ लेता है तो काया का क्या होगा? जो काया अपना घर बसाने की कोशिश कर रही थी वह तो घर बसने के पहले ही बेघर हो जाएगी। दोस्तों, क्या काया इस नकली पति अमर का खात्मा करने की सोचेगी? क्योंकि काया जानती है कि यदि इस नकली पति अमर का खात्मा हो जाए तो मेरे सभी गवाह और मेरे सभी का, काले कारनामे मिट्टी में दफन हो जाएंगे। तो क्या काया अमर को खात्मा कर देगी? तो दोस्तों, ऐसे ही अपडेट पाने के लिए आप हमारे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों।